आज हम र्याक्शन करने वाले हैं इसलामबाद वर्सिस चंडीगर 35 यह कंपेरिजन मुझे समझ नहीं आया क्यों हो रहा है क्यों कि इसलामबाद जो है पाकिस्तान की साविटल है Imagine Crunch केरिशलों इसलामबाद अबिशताव तर्डों और यह चंडीगर तक क्शला सकता है ये शायद आसपासी है दोनों शहर तो इस वज़े से दोनों पंजाब में इसलिए पंजाब में पंजाब में नहीं है अच्छा अलग है तो देखते हैं यवी एक्सप्लोर यर्ज की तरफ से मेक्शियो टू सब्सक्राइब है तो सबसे पहले हम जानते हैं इसलामाबाद के बारे में तो 220 किलोमेटर स्कॉाइर एडिया में फैला हुआ इसलामाबाद पाकिस्तान की राजधानी है अगर नेचुरली देखा जाए तो इसलामाबाद एक काफी खुबसूरत और प्लैंट सिटी है जिसे 1960 के देशक में पाकिस्तान की नई राजधानी के तोर पे बसाए गया था ये सहर 8 जोंस में बटा हुआ है जिसमें रेजिडेंसियल एरियास, इंडस्ट्रियल सेक्टर्स, डिप्लोमेटिक इंकलेब्स, एजुकेशनल और कॉमर्सियल एरियास और यहां का रूरल और ग्रीन एरियास सामिल है वहीं अगर यहां के ट्रांस्पोर्ट, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो इसलामाबाद का रोड नेटवर्ट काफी अच्छा माना जाता है यहां पर कई बड़े रोड इंटर्चेंज मौजूद है जो कि इस सिटी के डेली ट्रैफिक को मैनेज करते हैं इसके अलावा रावलबिन्डी इसलामबाद मैट्रो बस एक 24 किलोमेटर लंबी बस रैपिट ट्रांजिस सिस्टम है जो कि इसलामबाद को यहां के नजदी की सहर रावलबिन्डी से जोडता है इसके अलावा इसलामाबाद railway and airport से भी well connected है यहाँ का इसलामाबाद international airport पाकिस्तान का सबसे बड़ा हवाई अट्टा है जो की दुनिया भर के major destination से जुड़ा हुआ है And up बात करते हैं यहाँ के economy and data के बारे में तो अगर 2017 की report देखें तो इसलामाबाद की total population 1.1 million की है And यहाँ की literacy rate 87% की है जो की पूरे पाकिस्तान में सबसे highest number माना जाता है वही 2021 के report के नुसार यहाँ की total GDP 2.86 billion US dollar की है जो की पाकिस्तान की total economy में 1% contribute करता है यह place बहुत खुपसुरा है And अब बात करते हैं चंडीगर के बारे में तो चंडीगर इंडियन स्टेट पंजाब एंड हर्याना की राजधानी है जो की 114 किलोमेटर स्कॉाइर एरिया में फैला हुआ इंडिया की एक union territory भी है यह सहर mainly greenery और यहाँ की खुपसूरत climates की वज़े से The City Beautiful के नाम से भी जाना जाता है जिसे 1953 में भारतिये पंजाब की नई राजधानी के तौर पे बसाये गया था बट आज के टाइम पे चंडीगर कई residential and commercial sectors में बटा हुआ है इसके साथ ही यहाँ का 30% area सिर्फ lakes, garden और forest के लिए reserve है तथा यहाँ की जागतर streets को European style में बनाया गया है अब बात करते हैं यहाँ के transport infrastructure के बारे में तो चंडीगर में भी आपको same Islamabad से मिलती जुलती सड़के देखने को मिलेंगी बस चंडीगर में road interchange की जगे पे round boats है जो की गाडियों की traffic flow को बिना रोके हुए एक से दूसरी दिसा में divert करती है वहीं यहाँ की सड़कों पर जादतर street you की CNG और electric बसे देखने को मिलेंगी इसके लावा यह से है railway and airport से भी well connected है यहाँ का सहीदे आजम भगत सिंग international airport इंडिया का 19 सबसे बड़ा airport है जिसे international airport council द्वारा 2020 में एसिया का सबसे cleanest airport का award भी मिल चुका है अब जान लेते हैं यहाँ की economy and data के बारे में तो 2011 की जनगंडना के अनुसार चंडीगर की total population 1.6 million के करीब है और यहाँ के literacy rate 86.77% की है वहीं अगर हम 2020 की reports देखे तो चंडीगर की total GDP 5.9 billion US dollar की है जो की इंडिया की total economy में 0.215% का contribute करता है तो वीडियो इधर ही एंड होता है और देखो मैं तो ना पंजाब गया हूं मतलब चंडीगर और obviously इसलामबाद तो गया ही नहीं हो तो लेकिन इनका comparison इसलिए वहाँ मुझे यह वीडियो देखके लगा कि इनका infrastructure एक तो जैसा कि इन्होंने बताया है similar सा है same सा है literacy rate जो है वो भी similar सा 87-87% और इसके अलावा जो greenery है दोनों ही शहरों में कमाल की greenery है और similar सा ही लगा हो देखने में मतलब इसलामबाद में भी पूरी हरियाली है और चंडीगर में भी इन्होंने बताया के 30% हिस्सा है बताया न इन्होंने जंगल का है बिल्कुल 30% एरिया जंगल का है और लेक का है और इसलामबाद में भी ऐसी है कि पूरी मतलब उपर से जब पूरा बताते है इसलामबाद का वीडियो पूरा greenery दिखता है जादा तर और इसलामबाद की population इन्होंने बताई 1.1 मिलियन है वहीं चंडिगाड की population भी कुछ 1 मिलियन ही बताई तो यह सारी चीजे इन शहरों में मिलती हुई है 1.6 मिलियन है चंडिगाड की थोड़ी जादा है तो यह चीजे इन में सिमिलर सी है इसलिए इन दोनों को मुझे लगता है compare किया गया है और यह जो चंडिगाड यह इंडिया की राजधनी नहीं है पंजाब और हरियाना की जबकि इसलामबाद पुरे आवरॉल पाकिस्तान की राजधनी है बिल्कुल और वहां पर इसलामबाद में बस rapid system है तो यहां पंजाब में भी electric bus चलती है बिल्कुल और वहां का जो literacy rate बता है उन्होंने पुरे पाकिस्तान में highest बता है मतलब इतना जादा पुरे पाकिस्तान में कहीं भी नहीं है तो यह इसलामबाद इस चीज में सबसे आगे पाकिस्तान में बाकी आप बताओ आपको कुछ एक्स्टा चीज पता हो इन दोनों ही शेहरों के बारे में तो comment करके बताना बाकी वीडियो